करनाल के मालरोड पर दो कारों में भ्यंक टक्कर होने से एक बड़ा हाथसा होते होते तल गया बताया जा रहा है कि एक खड़ी कार में पीछे से आ रही कार ने टकर मार दी जिससे एह हाथसा हो गया हाथसे के कारण काफी देर तक यातायाद बाधिक भी रहा फिर पूल इस मोके पर पहुँची और यातायाद को सुचारू करवाया गनिमत रहे कि कोई जान की हानी नहीं हुई है इस हाथसे में चालक सहीत परिवार के लोग घायल हो गए है आपको बता दे कि एक कार में एक परिवार सहीत बच्चे बैठी हुए थी टकर इतनी भयंकर थी कि गाड़ी के सेफटी बैलून खुल कर बाहर आ गए गनिमत यह रही की हाथसे में किसी की जान नहीं गई परंतु गाड़ी में बैठे परिजन एवं बच्चे घायल हो गए है जिनको इलाज के लिए इस्पताल पहुचाया गया वहीं मोके पर पूलिस ने पहुचकर सारे मामले का संग्यान लिया इवं मागे की कारेवाही प्रारम कर दी यहा गाड़ी में बैठे परिजन इवं बच्चे बालबाल बचे वहीं जाच अधिकारी ने बताया कि माल रोड पर एक कार खड़ी थी तबी पीछे से एक कार ने आकर खड़ी हुई कार में जुरदार से टकर मार दी जिससे एक ड्राइवर वह एक महिला घायल हो गए है फिलहा एक्से अग्सणाद घ्राइवर जोंड़ घाड़ी कार खड़ी एक्सावट वे घ्राओ यहां फोनारी जाड़ी हो यहरा जोसा फिलह धी से पैसा ज़ितने उन होगी जिसमें लिक डॉली मैं लाज खकर लिये कॉलें नोम है भी तेरा इभी यहां के भरी है, और बैसे तो पार्किन है नहीं है, जी जासी मनाज़ी उन असी होगी बैसी कार रहे है अपुलीनों के द्राइवर? मुख्य पर से अपि कोई नहीं नहीं आए, आएसा कोई नहीं नहीं आए, वो सेल्ज में होगे, इदर उदर होगे है, तो वो कोई बात नहीं है, तुरी सब नहीं कार गए है. अगया आए, आएसा कार गए है. झाल झाल